दोस्तों, सबसे पहले आप इस न्यूज हेडलाइन पर नजर डालिए। रणबीर कपूर, जो बॉलीवुड के जाने माने एक्टर हैं, उन्हें ईडी के द्वारा समन किया गया है। रणबीर पर आरोप है कि उन्होंने Mahadev बेटिंग नाम के एक ऑनलाइन बेटिंग प्लेटफॉर्म को प्रमोट किया है। सिर्फ रणबीर ही नहीं बल्कि श्रद्धा कपूर, हुमा कुरैशी, हिना खान और कपिल शर्मा भी इस केस में फंसते नजर आ रहे हैं। लेकिन ये पूरा मामला सिर्फ एक betting app को प्रमोट करने का नहीं है, बल्कि इस मामले के तार हवाला नेटवर्क से जुड़े हुए हैं और ऐसे आरोप लग रहे हैं कि इन celebrities ने भी अपना पेमेंट हवाला के जरिए ही लिया था। केवल यही नहीं, इस केस के कनेक्शंस दाऊद इब्राहिम और नक्सलवादियों से भी जुड़ते नजर आ रहे हैं। एनडीटीवी की वेबसाइट पर पब्लिश इस आर्टिकल की माने तो Mahadev betting app हर दिन करीब 200 करोड़ रुपए कमा रहा है और इसके पीछे के मास्टरमाइंड्स हैं सौरभ चंद्रकार और रवि उप्पल, जो यूएई में बैठकर अपना सारा खेल चला रहे हैं और ऑनलाइन बेटिंग के इस खेल से वो अभी तक 5000 करोड़ से भी ज्यादा का रुपए कमा चुके हैं। इनकी अमीरी का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि फरवरी 2023 में सौरभ चंद्रकार ने अपनी शादी पर 200 करोड़ से ज्यादा रुपए खर्च कर दिए थे, जिसमें कई फेमस celebrities को भी बुलाया गया था। अब आप सभी के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये सारा खेल शुरू कहां से हुआ। तो दोस्तों, हमारी कहानी शुरू होती है साल 2013 में, जब सौरभ चंद्रकार और रवि उप्पल दुबई की शानो शौकत वाली दुनिया से दूर Chattisgarh के भिलाई में रहा करते थे। सौरभ चंद्रकार एक जूस की दुकान चलाता था तो रवि उप्पल का टायर्स का काम हुआ करता था। ये दोनों दिन भर मेहनत करके जो भी पैसे कमाते थे उसमें से थोड़ा सा पैसा अपने पास बचाकर सारा अपने परिवार के लिए भेज दिया करते थे। लेकिन फिर एक दिन इन्हें बेटिंग का शौक लग जाता है और ये अपने पैसों को सट्टे में उड़ाने लगते हैं। बात करें सौरभ चंद्रकार की तो उसने 10 से 15 लाख रुपए सट्टे में गंवा दिए थे और रवि उप्पल के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। भारी लॉसेस झेलने के बाद ये दोनों लोग अच्छे से समझ चुके थे कि इस बेटिंग की दुनिया में सट्टा खेलने वाला नहीं बल्कि खिलाने वाला ही कमाई करता है और इसीलिए ये दोनों अपनी दुकानों पर ताला लगाकर बुकी बनने निकल पड़ते हैं। पर यहाँ प्रॉब्लम ये थी कि भारत में बेटिंग इलीगल होने के कारण उनका खेल कभी भी खत्म हो सकता था। सौरभ और रवि इसका तोड़ निकालकर दुबई पहुंच जाते हैं, जहां ना तो बेटिंग पर कोई बैन है और जहां बैठकर वो ग्लोबल लेवल पर अपने बेटिंग नेटवर्क को चला सकते थे। ये दोनों अपना शैतानी दिमाग दौड़ाते हैं और साल 2016-17 में अपने Mahadev बुक ऐप को लॉन्च कर देते हैं। दोस्तों, पहली बार इस ऐप का नाम सुनकर किसी को भी यही लगेगा कि शायद ये कोई रिलीजियस ऐप है, लेकिन सच्चाई इससे बिल्कुल अलग थी। एक्चुअली ये एक बेटिंग प्लेटफॉर्म है जिस पर लोग महज 500 रुपए से भी बेटिंग शुरू कर सकते हैं। इस ऐप पर लोग अलग-अलग गैम्बलिंग गेम्स खेल सकते हैं और क्रिकेट, फुटबॉल जैसे डिफरेंट स्पोर्ट्स पर बेटिंग भी कर सकते हैं। कुछ रिपोर्ट्स तो ये भी बताती हैं कि Mahadev बुक ऐप पर भारत सहित दुनिया के बड़े-बड़े देशों के इलेक्शन रिजल्ट्स पर भी बेटिंग की जाती है।
अब यूं तो ये दोनों ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन इनका दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चलता था। इन्होंने अपने ऐप की एल्गोरिथम ऐसे सेट की हुई थी कि जब भी कोई नया यूजर पाँच सौ रुपए लगाकर बैटिंग शुरू करता था तो शुरुआत में उसे एक से दो हजार रुपए का प्रॉफिट होता था। इससे लोगों का लालच सातवें आसमान पर पहुंच जाता था और वो पाँच सौ हजार से ऊपर उठकर बड़े अमाउंट का सट्टा खेलने लगते थे। और यही वो मौका होता था जब यूजर अपना सारा पैसा हार जाता था और सारा पैसा दुबई में बैठे सौरभ चंद्रकार और रवि उप्पल की जेब में जाता था। इस तरह इन दोनों ने अपनी इस ऐप से लाखों यूजर्स को जोड़ा और एक हजार करोड़ से भी ज्यादा की कमाई कर ली। इस पैसे की मदद से इन्होंने रेडी अन्ना और फेयर प्ले डॉट कॉम जैसी दूसरी बेटिंग ऐप्स को भी एक्वायर कर लिया। लेकिन इन दोनों का लालच यहीं पर खत्म नहीं हुआ। इन्होंने Mahadev बेटिंग ऐप की फ्रेंचाइजी बांटना भी शुरू कर दी। जी हाँ दोस्तों, आपने अभी तक एमबीए चाय वाला और मैकडोनल्ड जैसी कंपनीज के फ्रेंचाइज बिजनेस के बारे में सुना होगा, लेकिन सौरभ और रवि उप्पल ने इस बिजनेस मॉडल को बेटिंग की दुनिया में लॉन्च कर दिया। ये मैं नहीं बल्कि हमारे देश का ईडी कह रहा है, जिनकी माने तो Mahadev बुक ऐप सेवेंटी थर्टी के प्रॉफिट रेशियो में अपनी फ्रेंचाइजीज को सेल करते हैं। भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश में बैठे बुकीज इन फ्रेंचाइजी को लेकर नए यूजर्स को ऐड कराते हैं और अपने लोकल एरिया में खुले आम बेटिंग कराते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो ये दोनों बेटिंग का गंदा खेल चलाने के लिए मोहरे अपॉइंट करते हैं और खुद यूएई में बैठकर अपनी जेबें भर रहे हैं। इन लोकल बुकीज को मैनेज करने के लिए भी इन्होंने ऊपर लोग लगाए हुए थे और इनके ऊपर भी कई लोग बैठे हुए थे। मतलब ये सिस्टम इतना गहरा बन चुका था कि अगर कोई बुकी पकड़ा भी जाता है तो पुलिस और इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज उन दोनों तक कभी पहुंच ही नहीं सकती थी। ये सब सुनने के बाद अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर इतने हजारों करोड़ की पेमेंट इन तक पहुंचती कैसे थी। तो दोस्तों चलिए अब इस Mahadev बेटिंग ऐप के पेमेंट सिस्टम को समझते हैं। यहाँ होता कुछ यूं था कि जब भी कोई नया यूजर इनके ऐप पर अपनी आईडी बनाता था तो उसे एक व्हाट्सएप नंबर के जरिए एक बैंक अकाउंट की डिटेल्स भेजी जाती थी। अब मान लीजिए कि वो यूजर उस बैंक अकाउंट में पाँच सौ रुपए जमा करता है तो उसके ऐप में पाँच सौ रुपए की कीमत के पॉइंट्स को ऐड कर दिए जाते थे, जिससे अब वो ऑनलाइन बैटिंग कर सकता था। अब वैसे तो बहुत ही कम लोग इस ऐप से पैसे कमा पा रहे थे, लेकिन अगर किसी को विड्रॉ कराना हो तो उसे एक दूसरे व्हाट्सएप नंबर के जरिए इसकी इंफॉर्मेशन देनी होती थी। ये सब सुनने के बाद आप सोच रहे होंगे कि अगर सारी पेमेंट्स बैंक अकाउंट्स के जरिए ही हो रही थी तो आखिर पुलिस और इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज इस रैकेट को पकड़ क्यों नहीं पाई। तो दोस्तों इसका रीजन ये था कि सौरभ, रवि उप्पल या उनकी फ्रेंचाइज लेने वाले बुकीज कभी भी अपने पर्सनल बैंक अकाउंट्स का यूज करते ही नहीं थे। इन्होंने भिलाई और छत्तीसगढ़ के दूसरे इलाकों में रहने वाले तीन सौ से चार सौ गरीब लोगों के अकाउंट्स को ले रखा था, जिसके लिए उन्हें हर महीने चार हजार रुपए दिए जाते थे। बाद में इस पैसे को हवाला के जरिए भारत से दुबई भेज दिया जाता था और किसी को कानो कान भनक भी नहीं होती थी। लेकिन अब सवाल उठता है कि जब पिछले छह से सात सालों से ये इलीगल बिजनेस इतने आराम से चल रहा था तो हाल ही के दिनों में इसकी इतनी गूंज क्यों सुनाई दे रही है? और आखिर ऐसा क्या हुआ कि जो सौरभ और रवि उप्पल पर्दे के पीछे से सारा खेल को ऑपरेट कर रहे थे, उनकी कहानियां आज मीडिया और इंटरनेट पर वायरल हो रही है।
दोस्तों, वो कहते हैं ना कि मुजरिम चाहे कितना ही शातिर क्यों ना हो, वो अपने पीछे कोई ना कोई सबूत तो जरूर छोड़ जाता है। और इस केस में मुजरिम ने इतनी बड़ी गलती कर दी थी जिसको लाखों कोशिशों के बावजूद भी छिपाया नहीं जा सकता था। जी हाँ, यहाँ मैं 200 करोड़ रुपए की उसी शादी की बात कर रहा हूँ जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था। टाइगर श्रॉफ, नेहा कक्कर, सनी लियोनी, भारती सिंह, राहत फतेह अली खान, नुसरत भरूचा, भाग्यश्री और सुखविंदर सिंह, ये बॉलीवुड के वो फेमस नाम हैं जो फरवरी 2023 में हुई सौरभ चंद्रकार की लेविश वेडिंग का हिस्सा बने थे, जिसके लिए 200 करोड़ रुपए का खर्च किया गया था। अब अंबानी अदानी के परिवार की वेडिंग होती तो कोई हजम भी कर सकता था, लेकिन एक जूस बेचने वाला जो समाज की नजरों में नौकरी की तलाश में दुबई गया था, उसके पास इतना पैसा कहां से आया? आपको बता दूं कि सौरभ चंद्रकार ने यूएई के छठे सबसे बड़े शहर रस अल खाइमा में शादी की है। इसके लिए R one events private limited नाम की एक इवेंट मैनेजमेंट कंपनी को हवाला के जरिए 112 करोड़ रुपए की पेमेंट की गई थी। साथ ही शादी के लिए जो भी होटल बुक किया गया था उसका खर्च भी 42 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। वेडिंग प्लानर्स, डेकोरेटर्स और डांसर्स को मुंबई से बुलाया गया, जिनके रहने, खाने और ट्रैवल का सारा खर्च भी सौरभ चंद्रकार ने ही उठाया था। सौरभ ने नागपुर में रहने वाले अपने फैमिली मेंबर्स को दुबई लाने के लिए प्राइवेट जेट्स भेजे थे, जिनका खर्चा आप खुद ही समझ सकते हो। इनमें से हर एक इंसान का पेमेंट हवाला के जरिए ही किया गया और यही वो कारण था जिसने ईडी का ध्यान अपनी ओर खींचा। ईडी की इन्वेस्टिगेशन के अकॉर्डिंग सौरभ चंद्रकार और उनके साथी रवि उप्पल ने Mahadev betting app के जरिए सट्टेबाजी कराकर हजारों करोड़ों की कमाई की है, जिसमें अब तक 5000 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत मिले हैं। कहने का मतलब यह है कि 5000 करोड़ तो सिर्फ वो रकम है जिसके बारे में अभी हमें पता चल पाया है। सौरभ चंद्रकार और रवि उप्पल ने अपने ऐप को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक प्रमोट करने के लिए स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और यहां तक कि विलेज लेवल पर भी डिस्ट्रीब्यूशन चैन बनाई हुई थी। ये चैन्स न सिर्फ Mahadev betting app का प्रमोशन करती थी, बल्कि इससे होने वाली कमाई को कलेक्ट करके कैश में बदलने से लेकर इसे आगे भेजना भी इन्हीं का काम होता था। Mahadev betting app के प्रमोटर्स अच्छे से जानते थे कि इतने बड़े नेटवर्क को बिना पॉलिटिकल सपोर्ट के चला पाना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए उन्होंने कई लोकल लेवल के पॉलिटिशियंस को भी रिश्वत देकर अपनी तरफ कर लिया था। अभी हाल ही में ईडी ने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के राजनीतिक सलाहकार विनोद वर्मा के निवास पर छापेमारी की कार्रवाई भी की थी, जिसकी कंप्लीट रिपोर्ट ईडी ऑफिस में जमा की गई है। हालांकि ईडी को इस कार्रवाई से क्या हासिल हुआ था इसके बारे में कोई भी जानकारी पब्लिक नहीं की गई है। साथ ही 23 अगस्त 2023 को छत्तीसगढ़ पुलिस के assistant sub inspector Chandrabhushan Verma, associate commissioner Abhishek Chandrakar, supervisors Anil Damani और सुनील दमानी को भी ईडी के रिमांड में लिया गया था। इन सभी पर आरोप है कि इन्होंने यूएई में बैठे Mahadev betting app के प्रमोटर्स यानी कि सौरभ चंद्रकार और रवि उप्पल से मोटी रिश्वत ली है। हालांकि यहाँ मैं आपको साफ कर देना चाहता हूँ कि फिलहाल तक ऐसा कोई भी आरोप सिद्ध नहीं हुआ है। आपको बता दें कि 21 से 23 अगस्त के बीच ईडी ने कई जगहों पर छापे मारे थे, जहां से उन्हें भारी मात्रा में कंट्रोवर्शियल डॉक्यूमेंट्स मिले। सितंबर में भी कुछ ऐसी ही कार्रवाई की गई, जहां उनतालीस लोकेशंस पर तलाशी के दौरान 417 करोड़ के एसेट सीज किए गए।
इनमें कई बैंक अकाउंट्स और भारी मात्रा में कैश पकड़े गए थे। ईडी ने कोलकाता के एक विकास छपरिया को भी पकड़ा है, जो कथित तौर पर Mahadev betting app के हवाला ऑपरेशंस की एक अहम कड़ी हुआ करता था। विकास छपरिया के जरिए उन्हें गोविंद केडिया नाम के एक और बंदे का पता चला, जो अपनी investment entities Perfect Plan Investment LLP, Exim General Trading FZCO और टेक प्रो आईटी सॉल्यूशंस की मदद से हवाला का ये पैसा इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा था। अब क्योंकि हवाला का इस पैसे से भारत के स्टॉक मार्केट में भी इन्वेस्ट किया गया था, इसलिए हो सकता है कि आने वाले दिनों में हमें इस केस में सेबी यानी कि Securities and Exchange Board of India का इन्वॉल्वमेंट भी देखने को मिले। Mahadev betting app के इस कंप्लीट केस में हमें अंडरवर्ल्ड डॉन और भारत के मोस्ट वांटेड टेररिस्ट में से एक दाऊद इब्राहिम की एंट्री होती हुई भी नजर आई है। इस बात का पता हमें उस समय चलता है जब गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई ने वसूली के लिए सौरभ चंद्रकार को कॉल किया था और सामने से ये कहा गया कि उनके कनेक्शंस दाऊद इब्राहिम के साथ हैं। ईडी की तलाश में भी कुछ ऐसी ही बातें सामने आई हैं। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के कई इलाके ऐसे हैं जहां नक्सलवाद की जड़ें बहुत ही ज्यादा मजबूत हैं। ऐसे में ये कयास भी लगाए जा रहे हैं कि हवाले की इस पैसे से कहीं ना कहीं नक्सलवादियों की भी मदद की जा रही है। लेकिन अब सवाल उठता है कि आखिर इन सभी चीजों के मास्टरमाइंड्स सौरभ चंद्रकार और रवि उप्पल को पकड़ने के लिए आखिर क्या-क्या कदम उठाए गए हैं। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में इन दोनों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की जा चुकी है, जिसके आधार पर ईडी ने इनको पकड़ने के लिए इंटरपोल की मदद मांगी है। ऐसा माना जा रहा है कि सौरभ चंद्रकार दुबई में ही कहीं छिपा हुआ है, तो रवि उप्पल फिलहाल श्रीलंका में है। ये कोई नहीं जानता कि इस केस में अभी कितने मोड़ आने वाले हैं और Mahadev betting app की ये कंट्रोवर्सी क्राइम की दुनिया में कितनी गहरी जाने वाली है। बाकी आप इस स्कैम के बारे में क्या सोचते हैं, हमें COMMENT करके जरूर बताएं। बाकी इसी तरह अगर आप जानना चाहते हैं कि ब्लैक रॉक दुनिया के सभी पॉलिटिशियंस और सभी कंपनीज को कैसे कंट्रोल करता है, तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। बाकी आज के लिए बस इतना ही।